asha Negi का ब्रेकअप पर गजब बयान। ऋत्विक से अलग होकर हुआ था परेशान हाल। 2020 में asha Negi और rithvik dhanjani ने अपने लगभग आठ साल के रिश्ते को खत्म किया और अपने अपने रास्ते अलग कर लिए थे। ये खबर उनके फैंस के लिए काफी शॉकिंग रही थी। ऐसे में TellyMasala को दिए गए एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में asha Negi ने ब्रेकअप के बारे में बात करते हुए कहा था,
यार रिलेशनशिप तो मतलब एवरीबॉडी नोज कि रिलेशनशिप कैसा होना चाहिए, पार्टनर कैसा होना चाहिए, बट I feel अगर आप एक सेलिब्रिटी कपल हैं तो आपकी life is right out there, and then people, I know they emotionally invest themselves in celebrity couples, but I feel कि uh, उनको ये लगता है कि अरे ऐसे कैसे हो सकता है, you know, उनको एक तरीके से वो भूल जाते हैं कि हम भी इंसान हैं, हमारी भी एक लाइफ है। जैसे लोगों के डिवोर्स होते हैं, लोगों के ब्रेकअप्स होते हैं, हमारे भी हो सकते हैं और हमारे भी फीलिंग्स हैं। तो you know they they forget कि already the trauma they that they must be going through because of whatever is happening. और फिर I think definitely ये उनको भी पता है कि लोगों के पर्सनल मैटर पे इतना इंटरप्ट नहीं करना चाहिए, इतना ट्रोल, मतलब you what you are doing is कोई somebody is already going through so much, तुम ट्रोल करके उनको और ज़्यादा उनको अनहैप्पी कर रहे हो या उनकी टेंशन बढ़ा रहे हो। सो I feel ये जो ट्रोल करते हैं specially, they are not your fans, and I also know who my loyal fans are and they are still there, so they are just trollers I feel. तो बट हाँ, अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। <laughs> हाँ, उस टाइम पे बड़ा करता था या ट्रोल्स। Then फिर जब when we went through a breakup me and Rithvik, तो वो वाले ट्रोल्स, वो ट्रोल्स उस टाइम पे हर्ट किए बहुत, बट I think अब आदत हो गई है, अब ठीक है बोल लो यार, हम क्या कर सकते हैं। <laughs> हाँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं शादी करूँगी तो मैं पूरी तरीके से करना चाहती हूँ, from my soul, from my body, from everywhere. Like I कि मेरे सामने जब मेरा दूल्हा खड़ा होगा तो I want to be in like I want to be deeply, madly and completely in love with that person. और मैं सिर्फ इसलिए शादी नहीं करूँगी क्योंकि मुझे ये डर है कि मैं अकेली रह जाऊँगी या मुझे सेटल होना चाहती हूँ या you know कोई बैंक बैलेंस ढूंढना चाहती हूँ। मैं उसके लिए नहीं करूँगी। मैं तब करूँगी जब मुझे सच में मैं प्यार में रहूँगी और मुझे लगेगा कि हाँ, like you know I am okay spending my entire life with this person.
आशा के इस बयान से मालूम होता है कि ब्रेकअप कड़वा नहीं होता है। आशा और ऋत्विक आज भी अच्छे दोस्त हैं। टेलीविजन से जुड़ी ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहे TellyMasala।